हेलो गाइस, स्वागत है आपका Gadgets Infinity में। दोस्तों, अगर धंधा है पर मंदा है वाले गेम में आप लोग डाउन के अंदर फंस चुके हैं तो देख लीजिए इतनी बड़ी बड़ी मशीनें और चीजें जो आपको अपने छोटे या बड़े धंधे के लिए इंस्पायर कर सकती हैं। इस वीडियो में आपको monster tr भी मिलने वाले हैं, बड़े से बड़े शिप भी दिखने वाले हैं, पसंदीदा पेप्सी कोल्ड ड्रिंक कैसे बनती है ये भी पता चलने वाला है, और फैक्ट्री में कबाब कैसे बनता है ये भी आप देखने वाले हैं, और सबसे ज्यादा खास हवा में उड़ने वाली और फ्यूचर में आने वाली टैक्सी का भी आपको पता चलने वाला है। तो फिर इन सब चीजों के लिए वीडियो को देखिएगा एंड तक। तो फिर देर किस बात की, चले स्टार्ट करते हैं इस कमाल के वीडियो को। Number 10, anthem of the sea. बड़ा सा जहाज देखकर आपको टाइटैनिक मूवी की याद आ जाती होगी, और वाकई में टाइटैनिक जितना बड़ा जहाज था भी सही और समुद्र में डूबा भी था, लेकिन इसके कई सारे रहस्य हैं जिसमें यह भी कहा जाता है कि टाइटैनिक को बनाने वाली कंपनी ने उसी वक्त में ऐसे दो और जहाज बनाए थे जो बहुत ही ज्यादा विशालकाय थे, लेकिन इसमें से पहला जहाज टेस्टिंग के दौरान ही टूट गया था दोस्तों। पर आप जो स्क्रीन पर ये बहुत बड़ा जहाज देख रहे हैं ना, ये वैसा जहाज नहीं है, बहुत ही ज्यादा मजबूत है और 4165 लोगों को अपने साथ आरामदायक सफर भी करवा सकता है दोस्तों। इसमें 1500 से भी ज्यादा बालकनी है जिसमें खड़े होकर आप समुद्र को दूर दूर तक देख सकते हैं और समुद्र की खूबसूरती और उसके लहराते पन से खुद को सहला सकते हैं भैया। ये जहाज बाहर से किसी बहुत ही बड़ी बिल्डिंग की तरह लगता है, लेकिन बहुत ज्यादा खूबसूरत है। इसमें 4 स्विमिंग पूल हैं और 3 बड़े-बड़े क्वार्टर कॉप्टर इस पर उतर सकते हैं दोस्तों। आगे से इस 270 डिग्री एंगल के साथ आपको व्यू कराता है और इसमें एक बड़े से मॉल की तरह बहुत कुछ है जिसमें आप हवा में रहने का भी मजा ले सकते हैं और किसी वाटर पार्क की तरह लहरों के आगे डटे रहने का भी। इसमें कई सारी डाइनिंग टेबल लगाने के लिए बहुत बड़ा हॉल दिया गया है और ऐसे कई हॉल हैं। इसकी जमीन से बहुत ज्यादा हाइट है और सबसे ऊपर वाले हिस्से की जहां से हाइट 92 मीटर ऊंची है। ये मार्केट में बिकने के लिए आ गया है दोस्तों, और अगर आप इसे देखने का सपना रखते हैं या फिर इसमें सफर करने का सपना रखते हैं तो इसके बारे में और भी ज्यादा जानकारी रॉयल कैरिबियन डॉट कॉम पर जाकर ले सकते हैं। और दोस्तों, खरीदने के बारे में मैंने बोला नहीं क्योंकि आप शायद मैं भी नहीं खरीद पाऊंगा, बहुत महंगा है यार। इसमें बम्पर कार चलाने के लिए भी जगह है दोस्तों और बहुत सारे एडवेंचरस एक्टिविटी आप इसके सफर के बीच में ले सकते हैं। Number 9, Pepsi making. Pepsi जिसने हिंदुस्तान के सबसे ज्यादा पसंद किए जाने वाले खेल और उसके टूर्नामेंट को 2013 से 5 साल के लिए अपने नाम के साथ चलाया और इसके लिए लगभग 400 करोड़ रुपए की कीमत भी अदा की है। इस पेप्सी को आप बनते हुए भी देख लीजिए दोस्तों। पेप्सी के कोल्ड ड्रिंक वाली बॉटल किस तरह तैयार होती है आप ये भी देख लीजिए। पेप्सी बनाने के लिए सबसे पहले बिल्कुल साफ पानी को बड़े-बड़े बॉयलर में डाला जाता है और इन्हें मिक्स किया जाता है पेप्सी के स्पेशल लिक्विड कंसंट्रेट के साथ। पानी, शुगर कंसंट्रेट के मिक्सचर को बॉयलर में खूब ज्यादा मिक्स किए जाने के बाद यहाँ मिक्सचर ऐसे इंग्रेडिएंट्स के साथ मिलाया जाता है, जो लंबे वक्त तक इसकी ताजगी को बरकरार रखें और पेप्सी को खराब ना होने दें। फिर कोल्ड ड्रिंक को प्लास्टिक की बोतल में भर दिया जाता है और इन्हें भरने के लिए पहले प्लास्टिक की बोतल को लंबे लंबे सर्कुलर हैंड में उठाया जाता है और इनमें धीरे धीरे मात्रा के हिसाब से पेप्सी को भर दिया जाता है। बड़ी छोटी कई सारी बोतल इस तरह से भरी जाती हैं और एक जैसी बोतल एक लाइन में रखकर पैनल द्वारा आगे बढ़ा दी जाती हैं। फिर बोतल की चेकिंग की जाती है और चेकिंग के दौरान इसमें से लीक बोतल को हटा लिया जाता है दोस्तों। इसके बाद पेप्सी के लिक्विड की चेकिंग के लिए इसे लेबोरेटरी में ले जाया जाता है, जहां से पास हो जाने के बाद इन्हें पैकिंग के लिए और लेबल लगाने के लिए आगे बढ़ा दिया जाता है। लेबल लगाने के बाद इसे एक साथ जमा करके मिनट कर लिया जाता है और बक्से में रखने के लिए आगे बढ़ा दिया जाता है। इसी तरह से पेप्सी गिलास वाली बॉटल भी तैयार होती है दोस्तों, और छोटे छोटे कैन भी, जिसमें सेवन अप का कैन भी तैयार होता है। और आपको पेप्सी का कौन सा ब्रांड और कौन सी कोल्ड ड्रिंक पसंद है, इसका नाम कमेंट में जरूर लिखिएगा। नंबर आठ, कुमो फर्नीचर्स। बादशाह मूवी में शाहरुख खान का फर्नीचर जिस तरह से कभी भी जमीन पर आ जाता है और इसका कमरा कभी भी जमीन के नीचे चला जाता है, इसी तरीके से अब आपका भी घर हो जाएगा और आप भी शाहरुख खान की तरह अपने घर को डिटेक्टिव वाला रख सकते हैं दोस्तों, और बहुत ही ज्यादा खूबसूरत भी। ये कंपनी ऐसी फर्नीचर बनाती है जिसके बाद घर में किसी भी तरह की खूबसूरती की या डिजाइनिंग की जरूरत नहीं पड़ती और घर में फर्नीचर के साथ बच जाता है बहुत ज्यादा स्पेस। ऐसे ही फर्नीचर बनाती है ये कंपनी, जिसमें आपको टेबल की जरूरत हो तो वो टेबल बन जाए, और अगर बेड की जरूरत हो तो वो बेड बन जाए, और सोफे की जरूरत हो तो वो सोफा बन जाए। ये फर्नीचर आप अपने घर के किसी भी एरिया में लगा सकते हैं, जिसमें किचन, बेडरूम जैसी इंपॉर्टेंट जगह भी शामिल है दोस्तों। अलमारियों के ऐसे ऐसे डिजाइन आपको ये बताएंगे जो शायद आपने कभी नहीं देखे होंगे, जिसमें आपकी हर चीज अलग-अलग जगह पर रखने में आ जाएगी और आपकी कोल्ड ड्रिंक भी इसमें अलग ही जगह पर रखी जाएगी। अगर आप अपने फर्नीचर के जरिए अपने घर की वॉल का भी सही से इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो भी इसके साथ कर सकते हैं। ये उन्नीस तरह के अलग-अलग डिजाइन के साथ आपके घर को खूबसूरत बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ती। दो हज़ार आठ से इसकी शॉप दुनिया की कई सारी कंट्री में अवेलेबल है और अगर आप भी अपने घर के फर्नीचर को इन्हीं की तरह खूबसूरत बनाना चाहते हैं तो Kumo dot com dot A U पर जाकर इसके बारे में और भी ज्यादा जानकारी पा सकते हैं दोस्तों, और अपने घर के लिए नए नए डिजाइन करवा सकते हैं। नंबर सात, स्टार ट्रैक्स व्हीलचेयर लिफ्ट्स। कुछ लोगों के पैर वक्त के साथ साथ कमजोर हो जाते हैं और वो इतने ज्यादा कमजोर हो जाते हैं कि चलने की भी ताकत नहीं रख पाते, या कभी-कभी किसी हादसे में लोगों के पैर इस तरह से खराब हो जाते हैं कि वो चलने फिरने में सक्षम नहीं हो पाते। लेकिन जिंदगी ना चलने और ना पैरों से भागने के बाद रुक नहीं जाती है जिंदगी, वो अपने साथ साथ चलती ही रहती है। और इसी तरह अगर आप भी हिम्मत नहीं हारते और आप भी अपनी जिंदगी को व्हीलचेयर पर बैठे बैठे एक जगह पर नहीं गुजारना चाहते तो इस व्हीलचेयर को अपनी कार के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं दोस्तों। ये कार में इंस्टॉल हो जाने वाला व्हीलचेयर का एक ऐसा सेटअप है जिसके बाद आपकी कार का गेट भी बिल्कुल अलग ही तरीके से ओपन होगा। कार बिल्कुल गेम की तरह हो जाएगी और इसमें से निकलेगी आपकी व्हीलचेयर, जो आपको बिल्कुल भी कार में चढ़ने उतरने में प्रॉब्लम नहीं करेगी और ऑटोमेटिक तरीके से आपकी व्हीलचेयर को सरफेस पर रख देगी।
अगर आप अपने पैरों के या फिर अपने किसी फैमिली मेंबर के पैरों का गम भुला देना चाहते हैं तो इसे अपनी कार में इंस्टॉल कर सकते हैं दोस्तों, या अपने करीबी मेंबर की कार में इंस्टॉल करवा सकते हैं। ये पूरी तरह से ऑटोमेटिक है और इसके कंट्रोल के लिए रिमोट कंट्रोलर भी दिया गया है जो आपके साथ ही रहेगा। और इसके बाद किसी भी व्हीलचेयर वाले को कार में चढ़ाने या बिठाने के लिए बिल्कुल भी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ती। और ये भी उतनी जल्दी हो जाएगा जितनी जल्दी हम कार से उतर जाते हैं, चढ़ जाते हैं, उतर जाते हैं, चढ़ जाते हैं, उतर जाते हैं, चढ़ जाते हैं और कार में बैठ जाते हैं। Star tax lifts dot com पर जाकर आप इसके बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं और इसे किसी को भी देकर एक कार में अपनी इंस्टॉल कराकर खुश कर सकते हैं दोस्तों। नंबर छह, लीलियम। पेट्रोल डीजल के जरिए हवा में उड़ने वाली टैक्सी तो आपने अभी तक नहीं देखी होगी और ना ही कोई ऐसा एयरक्राफ्ट जिसे आप अपने लिए खरीद सकें, लेकिन ऑटोमेटिक तरीके चलने वाला ये एयरक्राफ्ट बनाया जा चुका है जिसे आप बहुत ही जल्दी अपनी आंखों के आगे देख पाएंगे। पायोनियरिंग technology का इस्तेमाल करके बनाया गया इलेक्ट्रिकल व्हीकल एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जिसमें दो सीट लगी हुई हैं और इसे आप एक एयर टैक्सी की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। 2017 से 2019 के बीच इसकी कई सारी टेस्टिंग की जा चुकी है और ये बहुत ही ज्यादा बड़ा नहीं है और ना ही बहुत ही ज्यादा छोटा है। इसके दो पर हैं और हवा में काफी अच्छे से उड़ाते हैं इसको। 2025 में दुनिया भर की अलग अलग सिटी में आपके लिए ये अवेलेबल हो जाएगी और आप भी देख सकेंगे कि दुनिया में अब ट्रैफिक की प्रॉब्लम से निपटने के लिए आपको सड़कों पर नहीं भटकना पड़ेगा। इस इलेक्ट्रिकल व्हीकल के साथ आप सिर्फ 60 मिनट में 300 किलोमीटर दूर का लंबा सफर हवा के जरिए कर पाएंगे, जिसमें ट्रैफिक भी नहीं होगा। तो अगर आप भी अभी तक हवा में उड़ने वाली टैक्सी का इंतजार कर रहे थे तो ऐसे एयरक्राफ्ट का जिसे आप भी अपना सपना बना सके तो आपके लिए बहुत जल्दी आने वाला है। और इसके लिए वीडियो पर एक लाइक जरूर करें दोस्तों, ये आपको मिलेगा और आप बन जाएंगे सुपरमैन, हवा में उड़ेंगे और फौरन से अपने ऑफिस। नंबर पाँच, पिया ऑटोमेटिक मास्क मेकिंग। मास्क जिसे दुनिया भर में किसी भी कंट्री में किसी के भी चेहरे पर आपको देखकर कोरोना वायरस की याद आ जाएगी और ये लगाना हमारे india में तो बिल्कुल कंपलसरी हो गया है दोस्तों। और इन मास्क को बनता हुआ भी देख लें। कोरोना से बचाव में लगाने वाले मास्क को बनाने वाली है एक ऑटोमेटिक मशीन जो सिर्फ एक मिनट में 80 से 100 मास्क तैयार कर देती है। इसमें हाथ से सिलने का कोई भी काम नहीं होता दोस्तों, और कपड़ा काटने का भी ये मेडिकल लाइन के स्पेशल कपड़े को खुद ही काटती है और मास्क का साइज दे देती है। फिर इसमें डोरियां लगा दी जाती हैं जो आपके कान पर और चेहरे पर मास्क को टिका कर रखती हैं दोस्तों। अगर आप भी इस तरह की ऑटोमेटिक मास्क बनाने वाली मशीन के बारे में जानना चाहते हैं या इसे खरीदना चाहते हैं तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पिया ग्रुप डॉट कॉम पर जाकर इसके बारे में और ज़्यादा जान सकते हैं दोस्तों। नंबर चार, E L Toro Loco monster truck. ये वर्ल्ड लार्जेस्ट और फेमस monster tr है जो अपने आगे आने वाले किसी भी कठिनाई को, किसी भी रुकावट को जंप मारकर पार कर लेता है। है ना कमाल की बात। ये अपने मोटे मोटे टायर के आगे उन्हें आसानी से रौंदता हुआ आगे बढ़ जाता है। इसके चार बड़े से मॉन्स्टर जैसे टायर अपने आगे आने वाली किसी भी ऊंचाई को बहुत ही एग्रेसिव तरीके से पार करते हैं और ये हवा में 30 फीट तक ऊपर जा चुका है, यानी ये 30 फीट ऊपर लंबी जंपिंग मार चुका है दोस्तों। 300 से भी ज्यादा इस तरह की रेसिंग में इस monster tr ने हिस्सा ले लिया है और कई बार ये बहुत अच्छे से जीत भी चुका है। अगर आप भी कठिनाई को पार करने के लिए या लंबी लंबी ऊंचाइयों पर जाने के लिए, वो भी लंबी लंबी जंप के साथ, तो इस ट्रक को आप ले सकते हैं दोस्तों।
इस पर 1500 हॉर्स पावर वाला इंजन लगा हुआ है, यानी ये बहुत ही ज्यादा ताकतवर है और पहाड़ों के ऊपर से तो आसानी से निकल जाता है, पता ही नहीं चलता। इसके अंदर बैठे ड्राइवर को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचता है और टूट फूट भी जाता है तो ड्राइवर इसमें से बच के निकल जाता है, है ना कमाल का। मॉन्स्टर जैम पर जाकर आप इसके बारे में जान सकते हैं, जो इसकी रेसिंग को भी आप अगर चाहें तो देख सकते हैं। देखिए फिर, जाइए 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 जाइए। नंबर तीन, पी एन एच अट्ठाईस सौ। कंस्ट्रक्शन साइट पर आपके काम करने वाले कई सारे ट्रक देखे होंगे और बहुत सारी मशीनें भी, लेकिन आप स्क्रीन पर ये जो ट्रक देख रहे हैं ना, ये माइनिंग मशीन है जो छोटी मोटी कंस्ट्रक्शन साइट पर नहीं, बहुत ज्यादा बड़ी बड़ी कंस्ट्रक्शन साइट पर काम करती है। इसके एक ही हाथ में इतनी ज्यादा जगह है कि ये बड़े बड़े ट्रक को अपने एक हाथ से बहुत ही जल्दी भर देती है और इसके साथ पत्थरों को उठाने में और उन्हें अपनी जगह से उठाकर दूसरी जगह रखने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आती है दोस्तों। इसे एक जगह से दूसरी जगह पर काम करने के लिए जाने के लिए भी किसी दूसरे व्हीकल का इस्तेमाल नहीं करना पड़ता। ये अपने साथ चैनल पैनल रखती है और किसी कंटेनर की तरह आगे बढ़ जाती है। ये किसी बिल्डिंग की तरह ही लगती है जो अपने सरफेस पर 360 डिग्री एरिया घूम जाती है और एक जगह से चीजों को उठाती है या बड़े-बड़े पत्थरों को उठाती है और ट्रक में रख देती है। दोस्तों, अगर आप भी माइनिंग का कुछ एक्सपीरियंस रखते हैं और इस तरह की मशीन के बारे में जानना चाहते हैं तो उसके बारे में और भी ज्यादा जानकारी निकाल कर माइनिंग का अपना एक्सपीरियंस बढ़ा सकते हैं दोस्तों। नंबर दो, ड्रेमिस डी वन फिफ्टी टी। जहाँ पर कंस्ट्रक्शन का काम ज्यादा होता है वहाँ पर रेती, गिट्टी, मिट्टी, एग्रीमेंट ऐसी कई सारी चीजों की बहुत ज्यादा मात्रा की आवश्यकता होती है और छोटे-छोटे ट्रक इन चीजों को भारी मात्रा में भर देते हैं। अगर आप भी ऐसे कोई कंस्ट्रक्शन साइट देखते हैं या ऐसे देखी हुई है जहाँ पर छोटे ट्रक बहुत ज्यादा परेशान कर रहे हैं तो आप इस ट्रक का वहाँ इस्तेमाल करवा सकते हैं दोस्तों। इसमें 605 हॉर्स पावर की ताकत है और 50 मैट्रिक टन का वजन ये अपने ऊपर उठाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकता है। इसके साथ भारी मात्रा में कंस्ट्रक्शन साइट के सामान को ट्रांसफर किया जा सकता है। इसमें कई सारे टायर लगे हुए हैं और दो बड़े-बड़े कंटेनर ऑफिस पर देख सकते हैं जिसमें अलग-अलग सामान भी भरा जा सकता है। भरे हुए कंटेनर को खाली करने के लिए इसके हाइड्रोलिक सस्पेंशन काम आते हैं और कंटेनर को पूरी तरह खाली करके वापस काम पर ले जाने के लिए तैयार कर देते हैं। नंबर एक, कबाब मेकिंग। छोटी-छोटी दुकानों पर कबाब बनते हुए तो आपने देखा होगा, लेकिन अब एक बड़ी सी मशीन के द्वारा और बहुत सारे लोगों के द्वारा कबाब को बनाने की इस प्रोसेस को और मशीन को भी देख लीजिए दोस्तों। साफ सफाई के लिहाज से काम करने वाला हर व्यक्ति अपने हाथों को अच्छे साफ करके कबाब बनाने के लिए आगे बढ़ता है, जिसमें सबसे पहले कटे हुए चिकन को साफ किया जाता है और फिर इन्हें सफाई के बाद छोटे-छोटे टुकड़ों में अलग-अलग लटका कर आगे बढ़ा दिया जाता है। लटका हुआ ये चिकन छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया जाता है। इसके बाद कबाब पर चढ़ाने वाले मसाले की तैयारी होती है, जिसमें लिक्विड वाला मसाला और स्पेशल इंग्रेडिएंट मिलाकर चिकन के टुकड़ों को इसके साथ मिला दिया जाता है। इसे फिर एक रॉड के अंदर पहना दिया जाता है और रॉड को पूरी तरह से चिकन से लबरेज कर देने के बाद पूरी तरह से पैक कर दिया जाता है।
और इस तरह से पैक किया जाता है कि इसके अंदर जरा सी भी हवा नहीं जाती दोस्तों। पैक हो जाने के बाद इसे रोड से निकाल लिया जाता है और एक बड़े से एलिप्टिकल साइज में इसे पैक करने के बाद 40 डिग्री सेल्सियस पर रख दिया जाता है, जिसमें ये खराब भी नहीं होते। पूरी तरह से पैक हो जाने के बाद पसंदीदा मसालों के पैकेट के साथ ये आपके पास पहुंचा दिया जाता है और इस तरह से बहुत सारे कबाब बहुत सारी जगह पर खाने में टेस्ट बढ़ा देते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, इस तरह की और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और लेटेस्ट वीडियोस के लिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारे वीडियोस आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। हम आपके कमेंट्स का इंतजार करेंगे दोस्तों। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।